Hello investors, welcome to Dhamaka stock channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे RHI Magnesita India limited share के बारे में। तो पहले हम लोग इस शेयर का फंडामेंटल डाटा चेक करेंगे, उसके बाद इस शेयर का टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे इस शेयर का नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। तो पूरा डिटेल जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो देखिए, फ्राइडे के दिन ये शेयर आपका हाई गया था 859.65, लो गया था 830 एंड फ्राइडे के दिन इस शेयर ने आपका रिटर्न दिया है 1.86% एंड फ्राइडे के दिन ये शेयर आपका क्लोज हुआ है 839.60 पे। ओके, इस कंपनी का अभी मार्केट कैपिटल है rupees thirteen thousand five hundred seventeen point twenty five crore, enterprise value है rupees thirteen thousand five hundred three point thirty seven crore and PE ratio है 41.14। इस कंपनी के ऊपर अभी आपका डेप्थ है रुपीस 59.04 करोड़ का, तो इसका जो डेप्ट इक्विटी रेशियो निकल के आ रहा है वो आपका रहा है 0.06। अगर किसी भी कंपनी का डेप्ट इक्विटी रेशियो एक और एक से कम होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे एक से कम ही है। एंड कंपनी के पास अभी कैश है रुपीस 70.93 करोड़, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कंपनी के पास सफिशियंट कैश है कि कंपनी कभी भी चाहे ये जो आपका 59.04 करोड़ का डेप्थ है इसको चुका सकता है। इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर है rupees twenty point forty one, return on equity है 29.30% एंड आरओसी है 36.92%, जो कि मेरे हिसाब से अच्छा ही है। लास्ट ईयर में इस कंपनी में प्रॉफिट ग्रोथ हुआ था 97.07% एंड सेल्स ग्रोथ हुआ था 45.69%। ये जो कंपनी है RHI magnesita, इस कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग है 70.19%, पब्लिक का होल्डिंग है 18.91%, DII का होल्डिंग है 8.41% एंड FII का होल्डिंग है 2.47%। अगर किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग 40% और उससे ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे 40% से ज़्यादा ही है। और एक चीज़ देखिए, ये जो आपका 70.19% प्रमोटर्स का होल्डिंग है इसमें कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है, प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है वो बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और मार्केट के 100% एनालिस्ट इन्वेस्टर को ये शेयर आपका बाई सजेस्ट कर रहा है, जो कि एक अच्छा बात है। और ये कंपनी हर एक ईयर पे अच्छा खासा आपका रेवेन्यू भी जनरेट करता है एंड कॉन्टिन्यूसली प्रॉफिट में भी है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और इस कंपनी ने लास्ट एक साल के अंदर आपका रिटर्न दिया है 127.07% का, जो कि मेरे हिसाब से एक साल के लिए एक अच्छा रिटर्न है। और इस कंपनी ने अभी तक मैक्सिमम आपका रिटर्न दिया है 2992.45% का। ओके, और ये जो कंपनी है RHI magnesita, ये कंपनी मनी कंट्रोल का टेक्निकल के हिसाब से डेली चार्ट में देखिए क्या है, डेली चार्ट में ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। एक बार वीकली चार्ट में भी देख लेंगे तो देखिए वीकली चार्ट में भी ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। एक बार मंथली चार्ट में भी देख लेंगे तो देखिए मंथली चार्ट में ये शेयर आपका बुलिश है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीधे चले जाएंगे इस शेयर का चार्ट पे एंड वहाँ पे जाके इस शेयर का चार्ट का भी एक बार एनालिसिस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हो सके तो बेल आइकन में भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाए। और एक बात, पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज़ अच्छा अच्छा शेयर ढूंढ के उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है। तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का वन डे का चार्ट ओपन कर लिया। तो पहला चीज़ देखिए, पूरा चार्ट अगर आप लोग यहाँ से देखेंगे तो क्लियरली आप लोगों को यहाँ पे एक आपका अप ट्रेंड दिखेगा। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये आपका है आपका 28 दिसंबर 2022 का दिन। यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता दिखा था एंड इस कैंडल में आपका सुपर टेन ने बाई सिग्नल भी दिया था, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। एंड डेली चार्ट के हिसाब से अभी ये शेयर आपका fifty days, hundred days and two hundred days तीनों मूविंग एवरेज का जो लाइन है इसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी देखिए यहाँ पे आपका अबव 60 है एंड एमएसीडी भी देखिए आपका जीरो पॉइंट से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। मतलब डेली चार्ट में ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन दिख रहा है। ओके, तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का आपका वन वीक का चार्ट भी ओपन कर लिया हो। तो पहला चीज़ देखिए इस जगह पे ये आपका है नवंबर 2022 का आपका थर्ड वीक। यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता दिखा था एंड इस कैंडल में आपका सुपर टेन ने बाय सिग्नल भी दिया था। तब से देखिए लगातार इस शेयर का प्राइस ऊपर की तरफ ही भाग रहा है। एंड अभी जो वीक आपका खत्म हुआ इस वीक में भी यहाँ पे हम लोगों को पॉजिटिव कैंडल ही फॉर्म होता दिखा। एंड वीकली चार्ट के हिसाब से भी अभी ये शेयर आपका fifty days, hundred days and two hundred days तीनों मूविंग एवरेज का जो लाइन है इसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पे आपका अबव 60 है एंड एमएसीडी भी आपका जीरो पॉइंट से ऊपर है। मतलब वीकली चार्ट में भी ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन दिखा रहा है। ओके, तो अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस है अराउंड आपका रुपीज एट हंड्रेड थर्टी नाइन, अगर लगभग इसी रेंज पे इस शेयर को खरीदा जाए तो मेरे हिसाब से लगभग आपका मीडियम टर्म में ये शेयर आपका रुपीस नाइन हंड्रेड फिफ्टी का जो टारगेट है इसको भी अचीव कर सकता है। लेकिन कुछ भी एक्शन लेने से पहले आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे एक बार जरूर कॉन्सल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ और मैं यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ भी टिप्स नहीं देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जितना टेक्निकल एंड फंडामेंटल नॉलेज है उसके ऊपर बेस करके वीडियो बना के आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा शेयर टेक्निकली कैसा है, कौन सा शेयर फंडामेंटली कैसा है। तो आज के लिए इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।